हेलो welcome दोस्तों, मैं हूं किशोर, आप देख रहे हो Radhe Bits. तो फ्रेंड्स स्वागत है आपका Sunday QnA में। आपने कमेंट सेक्शन में कुछ सवाल पूछे थे, उनका जो मैं जवाब देने वाला हूं। तो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के एंड तक देखे रहे और आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि ऐसे वीडियो में आप तक पहुंचाते रहे। तो आइए चलिए देखते हैं। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले सवाल की। तो यहाँ पे सबसे पहला सवाल पूछा है राहुल ने। इनका सवाल ये कि भाई Redmi 12 के अंदर स्लो मोशन कैसे करें। तो मेरे भाई जो Redmi 12 सीरीज़ है उसके अंदर स्लो मोशन का ऑप्शंस अवेलेबल है ही नहीं, यानी कि अभी जो रिसेंटली Redmi 13 5G series launch हुई उसके अंदर भी स्लो मोशन का ऑप्शंस नहीं है, यानी कि ये फ़ोन जो स्लो मोशन वीडियोज़ रिकॉर्ड नहीं कर सकते, इसलिए कंपनी ने इसके अंदर ऑप्शंस नहीं दिया है। तो आप कोशिश ना करें, अगर एडिटिंग के ज़रिए से आप जो स्लो मोशन करते हो तो ठीक है, अदरवाइज़ जो बाय डिफ़ॉल्ट कैमरे के अंदर स्लो मोशन का ऑप्शंस आता है वो आपको Redmi 12 या तो Redmi 13, 13 5G के अंदर ये ऑप्शंस देखने को नहीं मिलेंगे। और दोस्तों बात करते हैं अगले सवाल की। तो यहाँ पे अगला सवाल है रोजी कॉस्मेटिक का। इनका सवाल ये है कि भाई कैमरा तो अच्छा है लेकिन आपकी शक्ल नहीं अच्छी है, यानी कि मेरी शक्ल अच्छी नहीं है तो भाई आपको उससे क्या लेना देना है, आपको कैमरा देखना चाहिए। मुझे भगवान ने ऐसा बनाया है, मेरी शक्ल ऐसी ही है और ऐसी ही रहेगी, तो इसमें मेरी क्या गलती, ठीक है ना। तो शक्ल पे नहीं जाते, आपको जो देखना है वो चीज़ देखो और अच्छे कमेंट्स करो यार। ये क्या बात हुई, मेरी शक्ल अच्छी नहीं है तो वीडियो में तो पूरा मैं ही हूँ तो मुझे ही देखना पड़ेगा आपको, बट भगवान ने ऐसा ही मुझे बनाया और मैं ऐसा ही रहूँगा, तो इसका कुछ सोल्यूशन नहीं है, बट शक्ल जैसी है वैसी है। कुछ कुछ लोगों को पसंद आते हैं, कुछ कुछ लोगों को नहीं पसंद आते, तो उसमें हम कुछ भी नहीं कर सकते, बट एंजॉय। और दोस्तों बात करते हैं अगले सवाल की। तो यहाँ पे अगला सवाल है बोला नायक का। इनका सवाल है कि Casio C T X eight hundred इनका प्राइस कितना है सर। तो देखो मेरे भाई, आपको जो अमेज़ोन पे चेक करनी है, क्योंकि इसका कुछ फिक्स रेट नहीं रहता, हो सकता है थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो, यानी कि प्राइस कभी कभार ड्रॉप हो जाती है तो कभी कभार हाई हो जाती है, तो उस केसेस में आपको एग्जैक्टली प्राइस नहीं बता सकता हूँ मैं, तो आपको अमेज़ोन पे चेक करना रहेगा कि इसकी प्राइस रिसेंटली कितनी है, वहीं पे आपको हॉनेस्टली पता चल जाएगा कि इसकी प्राइस कितनी है। अदरवाइज़ मैं आपको कुछ कहूँगा फिर अमेज़ोन पे कुछ और दिखाएगा, ऑफलाइन स्टोर में थोड़ा बहुत ज़्यादा या तो कम होगा, तो आपको ऐसा लगेगा कि मैंने इतनी प्राइस बताई है और ये कीबोर्ड इतने का नहीं है, तो आप बेहतर है कि ऑनलाइन ही इसकी प्राइस चेक करो। और यहाँ पे अगला सवाल है रेणुका कोहली का। इनका सवाल है कि वीवो वाई फिफ्टी वन में गलती से रीसेट क्लिक हो गया है, सारा डेटा डिलीट हो चुका है, फ़ोटोज़ नंबर वापस कैसे लाए। तो देखो इसके अंदर ऐसा कोई ऑप्शंस है नहीं, यानी कि आपने एक बार रीसेट कर दिया तो कर दिया, अब शायद वो डेटा वापस ना आए, तो ऐसा नहीं है कि गलती से हो गया। मैं तो स्टेप बाय स्टेप आपको बताता हूँ वीडियो के अंदर कि ऐसा पूरा फॉर्मेट होने का तरीका ही मैंने इस वीडियो में बताया है।
तो डेटा तो वापस नहीं आएगा, इसका कुछ फ़िलहाल सोल्यूशन है ही नहीं। आपका फ़ोन जैसे आप कंपनी में से नया लाए थे ठीक वैसा हो गया होगा, तो इसके अंदर डेटा वापस हरगिज़ नहीं आ सकता एक बार आपने जो फैक्ट्री रीसेट कर लिया तो। और यहाँ पे अगला सवाल है टेक्निकल मुनेब का। इनका सवाल है कि ब्रो ए फोर्टीन लैग कर रहा है, कोई सोल्यूशन बताओ, four G B plus one twenty eight G B. तो मेरे भाई सैमसंग का फ़ोन है और हैंग कर रहा है, तो आई थिंक वन ईयर हो चुका है उस फ़ोन को। तो आपको करना क्या है कि फैक्ट्री रीसेट कीजिए, पूरा फ़ोन जो फॉर्मेट कर दीजिए, पहले कहीं पे अपना डेटा जो स्टोर कर लीजिए, फिर बाद में जाके आप रिस्टोर कर सकते हो डेटा। तो आपको पूरा फ़ोन जो फॉर्मेट करना रहेगा और आपको चेक करना है कि क्या आपका फ़ोन लेटेस्ट सॉफ्टवेयर अपडेट पे रन कर रहा है या नहीं, वो भी मैटर करता है। तो आपको ये सारी चीज़ें देखनी है। एक बार फ़ोन को जो आपको ज़रूर से फैक्ट्री रीसेट करना चाहिए, तब जाके आपका जो हैंगिंग प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। और यहाँ पे अगला सवाल है सौरदीप का। इनका सवाल है कि भाई कैमरा डाउनग्रेड तो नहीं होगा ना Redmi Note 11s में? तो हाँ मेरे भाई, जब भी इसके अंदर आप सॉफ्टवेयर अपडेट करोगे तो कैमरा ऑफकोर्स डाउनग्रेड होने ही वाला है, क्योंकि वो काफ़ी पुराना मॉडल है और मैं भी ये फ़ोन यूज़ करता था, तो मैं उसको फ़िलहाल सेल करने वाला हूँ और मैं कोई रेडमी का न्यू फ़ोन परचेज़ करूँगा, क्योंकि ऐसा नहीं होता कि अपडेट के माध्यम से कैमरा डाउनग्रेड हो जाता है, बट जैसे जैसे हमारा फ़ोन पुराना होता है और जो लेटेस्ट फ़ोन कंपनी निकालती है तो उस केसेस में नए फ़ोन के कैमरा क्वालिटी हमें अच्छी लगती है, बिकॉज़ उसके अंदर न्यू प्रोसेसर होता है, न्यू कैमरा लेंसेज वगैरह होते हैं, तो ये एक होता है। अदरवाइज़ कैमरा तो इसका डाउनग्रेड हो ही चुका है अपडेट के बाद, मुझे पर्सनली ऐसा लगता है। और यहाँ पे अगला सवाल है चिराग दंतानी का। इनका सवाल ये कि मेहसाणा में कहाँ है सर आपका ऑफिस? मैं मेहसाणा से हूँ, बाय करना चाहता हूँ रोलैंड एक्स पी सिक्सटी। तो मेरे भाई जो कीबोर्ड का वीडियो देख रहे हो उसके नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने दिनकर भाई का कॉन्टैक्ट नंबर दिया है, तो आप उनसे कांटेक्ट करके डायरेक्टली पूछ सकते हो। अदरवाइज़ उनका एड्रेस जानना है तो जो सोमनाथ चौक है वहीं पे ही उनका ऑफिस है, वहाँ जाके आप कॉल कीजिएगा तो डायरेक्टली वो आपको वहीं से पिकअप कर लेंगे, या तो उनका एड्रेस बता देंगे, सामने ही है। तो एक बार ज़रूर से उनसे कांटेक्ट कीजिएगा, मेहसाणा से हो तो आपको बहुत ईजी हो जाएगा, आप खुद जाके चेक करके इंस्ट्रूमेंट वगैरह जो परचेस कर सकते हो। और यहाँ पे अगला सवाल है गुड गेमिंग का। इनका सवाल ये कि कितना टाइम लगता है रीसेट होने में वीवो वाई फिफ्टीन एस। तो देखो मेरे भाई, एग्जैक्टली मैं आपको टाइम नहीं बता सकता, आपका डेटा उस फ़ोन के अंदर कितना है वो सबसे पहले तो मैटर करता है। अगर आपका डेटा ज़्यादा है तो टाइम भी ऑफकोर्स ज़्यादा लगेगा, और डेटा कम है तो तुरंत फैक्ट्री रीसेट हो जाएगा, जैसे कि मैंने वीडियो में किया है। तो ये जो ब्रांड न्यू फ़ोन था उसको ही मैंने रीसेट किया था। हो सकता है आपको टाइम लगे, बट ज़्यादा से ज़्यादा आधा घंटा ले लो, उसके ऊपर तो शायद कोई टाइम लगता ही नहीं। अगर आपको ऐसा ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा है तो किसी नज़दीकी मोबाइल शॉप पे आप जो दिखा सकते हो कि फैक्ट्री रीसेट कर रहा था और ऐसा प्रॉब्लम हुआ। अदरवाइज़ इतना कुछ टाइम लगता नहीं है, बट आपका डेटा जितना ज़्यादा होगा उतना टाइम लगेगा। और दोस्तों बात करते हैं हमारे Sunday QnA के लास्ट सवाल की। तो यहाँ पे लास्ट सवाल है शिवानी का। इनका सवाल ये है कि iQOO Z9 Lite कब लॉन्च होने वाला है, वो फ़ोन मुझे परचेस करना है।
तो देखो शिवानी, ये फ़ोन जो वो ट्वेंटी वन जुलाई को लॉन्च होने वाला है, अमेज़ोन पे आपको ये मिल जाएगा, ऑनलाइन परचेस करना चाहते हो तो। एग्जैक्टली डेट आ चुकी है, अमेज़ोन पे दिखा भी रहा है, अगर आप चेक करोगे तो। तो थोड़ा बहुत रुक जाइए, क्योंकि जब भी लॉन्च होता है तो तुरंत फ़ोन मत परचेस कीजिए, रिव्यूज़ वगैरह देखिए, क्या कमियां है क्या अच्छा है वो सब देखिए, फिर परचेस कीजिए। जल्दबाजी में आके कोई भी ब्रांड न्यू फ़ोन ऐसे परचेस मत कीजिएगा अगर आप लॉन्ग टर्म यूज़ करना चाहते हो। अदरवाइज़ आपको शौक है कि चलो आज ये फ़ोन कल वो फ़ोन, तो ऑल द बेस्ट. अदरवाइज़ थोड़ा बहुत वेट कीजिए फिर लीजिएगा, और कुछ ही दिनों में ये फ़ोन जो लॉन्च होने वाला है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का Sunday Q and A. I hope कि आप लोगों ने जो जो सवाल पूछे थे उनका जवाब आपको मिल गया होगा। और एक बात फ्रेंड्स कि आपके मन में भी कोई भी सवाल है तो हमारे किसी भी वीडियो पे ASKKISHU लगा करके कमेंट कीजिए, तो हम नेक्स्ट संडे आपका भी कोई सवाल होगा तो पिक कर लेंगे। और फ्रेंड्स आप मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हो तो Facebook पेज और इंस्टाग्राम की लिंक जो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी, आप डायरेक्टली वहीं पे मुझे मैसेज कर सकते हो। अदरवाइज़ मेरा कांटेक्ट करना है तो अबाउट में मेरा WhatsApp नंबर भी है, आप वहीं पे सिर्फ मुझे WhatsApp मैसेज कर सकते हो। तो ये भी गाइस कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपका कोई भी सुझाव हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। एंड अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, क्योंकि मैं रोजाना ऐसे ही वीडियो लेकर आता रहता हूँ। Thanks for watching this video. आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you so much, bye bye friends.